हेलो मित्रो मैं पूजा आपका अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मित्रो अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो के लाश्ट में जाके आप एक बार सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और सेयर जरूर करके जाईएगा अगर आपको अच्छा लगे तो चलिए बात करते हैं कि नाभी पर बनी टेड़ी लाइन या गाढ़ा भूरा लाइन का बनना किसका संकेत होता है तो देखिए मित्रू कई लोगों का कहना है कि हमारी लाइन थोड़ी हलकी या गाढ़ा है या फिर किसी किसी का संकेत ये भी है कि हमारी नाभी पे लाइन ही नहीं बना है तो ये किसका संकेत है कई महिलाओं का ये भी कहना है कि उनका तिसरा मंत चल रहा है और ये लाइन नही भी बना है तो आज इस वीडियो में सारी टॉपिक में आपको कबर करके बताती हूँ की यह किसका संकेत होता है गर्व अवस्था में हर मही ला के साथ कुछ नकुछ अलग होता है और हर महीना की बॉडि अलग अलग होती है और हर्मॉन उनके में Be हर महिला को कुछ ना कुछ टेंशन होता है प्रेगनेंसी में हर महिने कुछ ना कुछ सारीरिक बदलाव भी होते रहते हैं और कुछ हर्मोनल चेंजेज भी होते हैं जिससे महिला के बॉड़ी में उतार चड़ाव आते रहते हैं उसमें से एक महिला के नाभी के नीचे एक ला इस लाइन को बनने का क्या मतलब होता है तो देखिए मित्रो प्रेग्नेंसी के समय तोचा में एक हार्मोन रिलीज होता है उसको मेलेनन हार्मोन कहा जाता है या फिर प्रेग्नेंसी के समय हमारे तोचा में ये मेलेनन का बढ़ना भी एक कारण होता है और हार्मोन का डिस बैल लाइन कम बनता है और किसी-किसी में यह मेलेनन ज्यादा हो जाता है जिसकी वज़ा से यह लाइन डार्क नजर आते हैं यह लाइन किसी-किसी को नाभी से लेकर प्राइवेट पार्ट तक बन जाती है और किसी-किसी का यह लाइन नाभी तक भी नहीं बनता कुछ महिलाओं कि ये उलज़न होती है कि ये लाइन से जेंडर का क्या connection होता है लेकिन ये मित्थ है मित्रो ये गलत बात है अगर प्राइबेट पार्ट से सीधी या गारी लाइन जाती है तो मानते हैं कि लड़का होगा और लाइन जरा यानि कि जरा सीवी टेरी मेड़ी या फिर हलकी है तो माना जाता है कि लड़की होगी अगर लाइन किसी को नहीं बन और बहुत हलकी बनती है और थोड़ा बहुत बनता है तो हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि इसको लड़की ही होगी तो देखिए मित्रों ये किसी किसी को 50% तक सच भी हो जाता है लेकिन ये किसी किसी में होता है ये ये बात हमारे पुराने जमाने से ही मतलब अंदाजा जो पुराने जमाने के औरते हैं वो अंदाजा लगाया जाता है या फिर लगाती आ रही है और आज भी ये अंदाजा ल लाइन ना बने तो लड़की और सीधी गारी लाइन बने तो लड़का ऐसे आप अपने मन को या फिर अपने जिग्यासा को सांथ करने के लिए ही लीजिए इसे तो कि हर महिला की बोडी का हर्मोन अलग-अलग होता है और हर महिला की प्रेगनेंसी भी अलग-अलग होती है तो तो इसे आप 100% सच नाम मानें, इसे केवल अपने जिग्यासा और एंटर्टेन्मेंट के लिए ही रखें, मित्रो हमारे चैनल का उद्धे से लड़का और लड़की में फर्क करना या फिर जेंडर का प्रचार करना बिल्कुल भी नहीं है, हमारे जो जिग्यासा हमें हुआ थ जरूर करके जाईएगा, मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक धन्यवाद, थैंक्यू फर वाचिंग